Hey guys, welcome back on YouTube channel. तो आज हम देखने वाले हैं 11th English Maharashtra board का फर्स्ट पोएम Cherry Tree का हिंदी में एक्सप्लेनेशन। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले राइटर के बारे में जानते हैं। तो राइटर का नाम है Ruskin Bond, जिनका जन्म 1934 कसौली हिमाचल प्रदेश में हुआ था। इनका ऑक्यूपेशन है poet, novelist, essayist and children's book author. इनकी कुछ फेमस राइटिंग्स हैं the room on the roof, scene from a writer life and the lamp is lit. इनको पद्मश्री अवार्ड और साहित्य अकेडमी जैसे अवार्ड मिल चुके हैं। तो अब जानते हैं कि इस पोएम में है क्या। तो देखो, Cherry Tree इस पोएम में जो पोएट हैं उन्होंने नेचर के बारे में बताया है कि नेचर सबको कुछ ना कुछ प्रोवाइड कराता ही है, सबकी मदद करता है। और साथ में ही Cherry Tree के बारे में बताया कि Cherry Tree ने कैसे नेचर की हेल्प से सारी मुश्किलों का सामना किया और एक सीड से, छोटे से बीज से एक बड़ा सा पेड़ बन गया। तो ये साथ ही ये पोएम है, देखो नेचर के बारे में तो बताती है, साथ ही एक ऑप्टिमिस्टिक पोएम है, आशावादी पोएम है। Cherry Tree के माध्यम से हमें सीख देती है कि हमें भी लाइफ में जो आशा है, होप है, उसे बरकरार रखना है, सारी मुश्किलों से सामना करना है। तो देखते हैं कि आगे क्या है। तो पहली कुछ लाइन इस प्रकार से हैं। 8 years have passed since I placed my cherry seed in the grass, must have a tree of my own, I said, and water it once and went to bed and forgot. But cherries have a way of growing, though no one caring very much or knowing. And suddenly that summer near the end of May, I found a tree had come to stay. तो देखो यहाँ इन लाइंस में हमारे जो पोएट है वो कहते हैं कि उन्होंने आज से ठीक 8 साल पहले अपने गार्डन की घास में जो चेरी का बीज था, सीड था, उसे बोया था। और उन्होंने ऐसा इसलिए किया था ताकि बाद में वो सभी को कह सके कि ये पेड़ मेरा है, बड़े प्राउड के साथ कह सके कि इसे मैंने लगाया है, इसे मैंने बनाया है, इसे मैंने बड़ा किया है। लेकिन हमारे जो पोएट होते हैं वो सीड को एक बार पानी देने के बाद उसकी देखभाल करना, उसे रोज़ पानी देना भूल जाते हैं और बिस्तर पर चले, बिस्तर पर चल जाते हैं सोने के लिए। लेकिन कभी ऐसा सोचते हैं कि अगर मैं इसे रोज़ पानी ना भी दूँ तभी भी ये बढ़ सकता है, क्योंकि इसके पास नेचर है, नेचर इसकी देखभाल करेगा, रोज़ इसको पानी देगा, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेगा। और ऐसे ही कभी मई महीने के एंड में नोटिस करते हैं कि उस बीज में से एक छोटा सा पेड़ उग गया है। तो देखो इन लाइंस में यही बताया गया है कि नेचर जो है वो सबकी देखभाल करता है, नेचर के पास सबके लिए कुछ ना कुछ है। आगे देखते हैं, आगे की लाइंस हैं। It was very small 5 month child lost in the tall grass, running wild goats at the leaves, the grass cutter scythe split it apart and a monsoon blight shrived and the slender stem even so. Next spring I watched 3 new shoots grow, the young tree struggle upward thrust, its arm in a fresh fierce lust for light and air and sun.
तो देखो यहाँ पर हमारे जो राइटर है वो बताते हैं कि पेड़ एक बार जो है उनका जो Cherry Tree है बहुत छोटा था, पाँच महीने के एक बच्चे जैसा बहुत ही छोटा था और गार्डन की बड़ी बड़ी घासों के बीच में वो छुप गया था, दिखाई भी नहीं दे रहा था। ऊपर से जो बकरियां आई उसने उस छोटे से Cherry Tree के पौधे की जो पत्तियां है वो खा ली। उसके बाद जो ग्रास कटर मशीन होता है उससे जो छोटा सा पेड़ था वो और ख़राब हो गया, उसके जो तने हैं वो टूट गए, दो पार्ट में डिवाइड हो गए। उसके ऊपर से मानसून की बारिश आई, उसने पेड़ को और ख़राब कर दिया। जो छोटा सा Cherry Tree था उसका जो तना है बहुत पतला हो गया, सूख गया। ऐसा लगने लगा कि अबे ख़त्म हो जाएगा, अबे जीवित नहीं रहेगा पेड़, मतलब खर-, बर्बाद हो जाएगा। लेकिन फिर अगले साल स्प्रिंग का सीज़न आया और मैंने देखा कि इस छोटे से पेड़ में तीन नए पत्ते आ चुके हैं, तीन नई बर्ड्स आ चुकी हैं। जो Cherry Tree था वो फिर से होप में आ गया था, वो ऊपर की तरफ बढ़ रहा था, सन की तरफ बढ़ रहा था, उसमें एक नया जोश था बढ़ने के लिए, जीने के लिए। तो देखो यहाँ पर Cherry Tree के डिफ़िकल्ट फेज को बताया गया है कि कैसे बारिश में आए उसके जो पत्ते थे वो सारे झड़ गए, बकरियाँ उसकी पत्ते खा गई। इससे क्या हुआ कि उसका जो तना है वो कमज़ोर हो गया था और लगने लगा था कि अब ये जीवित नहीं बचेगा, अब ये पेड़ मर जाएगा। लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी, अगले स्प्रिंग सीज़न में फिर से उसमें नए पत्ते आए, उसमें फिर से नया जीवन आया, फिर से नई लाइफ आई। तो यहाँ इन लाइन से हम हमारे जो ह्यूमन फेज है, ह्यूमन जो भी लाइफ है, उसे हम एक डेडिकेट कर सकते हैं, इंडिकेट कर सकते हैं कि कैसे ह्यूमन के फेज़ में भी, ह्यूमन के लाइफ में भी डिफ़िकल्ट फेज़ आते हैं, प्रॉब्लम्स आती है, तो हमें भी होप बरकरार रखनी है, हिम्मत नहीं आनी चाहिए और अच्छे चीज़ के लिए उम्मीद करनी चाहिए। तो यही था इस लाइंस का मतलब। आगे देखते हैं कि आगे क्या है। आगे की लाइन है, I could only wait as one who watch wondering while time and the rain made a miracle from green growing pain. I went away next year, spent a season in Kashmir, came back thinner rather poor, but richer by a cherry tree at my door. तो यहाँ पर हमारे राइटर बताते हैं कि उन्होंने चेरी का ट्री लगाया, उसके बाद धीरे धीरे ना टाइम बीतते गया, वो सिर्फ इंतज़ार करते थे कि कब ये Cherry Tree बड़ा होगा, और वो देख के बड़ा आश्चर्यचकित हो जाते थे, सोचते थे कि इतनी तूफान आए, इतने बारिश आए, ऐसे ऐसे सीज़न आए, तभी भी ये Cherry Tree कैसे सर्वाइव कर रहा है। उसके बाद हमारे जो राइटर हैं, कवि हैं, बताते हैं कि वो वेकेशन मनाने अगले सीज़न में जाते हैं कश्मीर, और जब कश्मीर से वापस आते हैं तो वो कांस्टेंट ट्रेवलिंग के कारण थोड़े पतले हो जाते हैं, उनकी थोड़ी हेल्थ है वो डिक्लाइन हो जाती है। लेकिन वो जब अपने घर के दरवाजे पर चेरी का छः फुट लंबा ट्री देखते हैं तो बहुत खुश हो जाते हैं। इसलिए तो यहाँ पर कहा गया है, Spent a season in Kashmir, came back thinner rather poor, but richer by a cherry tree at my door. यानी कि जब वो कश्मीर से आते हैं वेकेशन मना के तो कांस्टेंट ट्रेवलिंग के कारण थोड़े पतले हो जाते हैं, थोड़े मतलब उनका हेल्थ डिक्लाइन हो जाता है। लेकिन जब छः फुट का Cherry Tree अपने घर के दरवाजे पर देखते हैं तो बहुत ही खुश हो जाते हैं। उस Cherry Tree पर जो डार्क रेड चेरी के फ्रूट है वो उग जाते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने यही बताया है। आगे है six feet high my own dark cherry and I could secretly believe its berry ripe and jewel in the sun hung from a branch just one, and next year there was blossom small pink fragile quick to fall and the merest breath the slippest breeze. तो यहाँ पर देखो राइटर क्या कहते हैं कि धीरे धीरे टाइम बीतते गया। जब वो कश्मीर से वापस आए तो उन्होंने देखा कि उनके घर के दरवाजे पर एक बड़ा सा चेरी का ट्री है, जिसे देखकर वो बहुत खुश हुए, वो उन्हें आनंद हुआ, जॉय मिला। तो देखो यहाँ से इन लाइन से कवि हमें बता रहे हैं कि कैसे उन्हें आनंद मिल रहा है उस Cherry Tree के बारे में। जब Cherry Tree को उन्होंने देखा बड़े होते हुए तो उन्हें खुद पे प्राउड भी महसूस होता है कि उन्होंने ऐसा किया है, उन्होंने Cherry Tree को बड़ा किया है, और साथ ही बहुत आनंद भी होता है। तो इसलिए इस पोएम में ऑप्टिमिस्टिक थीम वगैरह हैं, हमें आशावादी रहना चाहिए, यही बताया गया है। तो यहाँ पर देखो इन लाइन्स में क्या बोलते हैं कि धीरे धीरे टाइम बीतते गया, जो मेरा Cherry Tree है वो सिक्स फुट हाइट का बढ़ गया, छः फुट लंबा हो गया मेरा खुद का Cherry Tree। उस पर डार्क डार्क जो चेरी हैं वो उगने लगे, और जो पेड़ की जो शाखाएँ थी वो भी लटकी हुई थी। जब उस पर सूरज की रोशनी पड़ती थी तो लगता था कि ये सोने का गहना है। और यहाँ पर देखो उसमें आगे बताया गया कि अगले साल उसमें धीरे धीरे पिंक जो फूल हैं चेरी के वो आने लगे। और ये पिंक जो फूल थे चेरी के बहुत ही कमज़ोर, बहुत ही नाजुक थे, थोड़ी सी भी हवा बहने पर जल्दी से गिर जाते थे। तो यहाँ पर Cherry Tree की खूबसूरती को बताया गया है। आगे की लाइन से I lay on the grass at ease looking up through leaves at the blue blind sky at the finches as they flew and flitted through the dappled green while bees in ecstasy drank of nectar from each bloom and the sun sank swiftly and the stars turned in the sky and moon, moths and singing crickets and I, yes I, praise night and stars and trees that small the cherry grown by me. तो देखो यहाँ पर लास्ट में जो पोएट हैं वो नेचर की खूबसूरती को बताते हैं, उनके जो Cherry Tree है उसकी खूबसूरती को बताते हैं, और वो बताते हैं कि कैसे उन्हें खुद पे प्राउड महसूस हो रहा है इस Cherry Tree को बड़ा करने पे जो आज इतना खूबसूरत हो गया है। तो कवि आराम करने के लिए यहाँ पर बताया गया है कि जो हमारे पोएट हैं आराम करने के लिए घास के मैदान पर लेट जाते हैं अपने गार्डन में, और पूरे जोश में, पूरे उत्साह के साथ, पूरे आनंद के साथ जो उन्हें नेचर दिख रहा है अपने सामने उसके बारे में बताते हैं। तो कहते हैं कि जो आसमान है, आसमान में मधुमक्खियाँ हैं, झिंगूर हैं, और जो चेरी का पेड़ है वो भी ब्लॉसम है उसमें, यानी कि उसमें फूल खिल चुके हैं। ये बहुत ही सुंदर नज़ारा है। जो मधुमक्खियाँ हैं वो फूल का रस पी रही हैं इवनिंग टाइम में। आकाश में अलग-अलग तरह के तारे हैं, तारे चमक रहे हैं, कीड़े मकोड़े हैं, और जो झिंगूर यानी कि क्रिकेट होता है, एक इंसेक्ट है, वो गाने गा रहा है, यानी कि आवाज़ कर रहा है। कवि जो रहते हैं, ये पोएट होते हैं, रात में जो भी स्टार्स वगैरह है उनकी खासियत के बारे में बता रहे हैं, उनकी खूबसूरती के बारे में बता रहे हैं, और बता रहे हैं कि जो उन्होंने चेरी का ट्री लगाया था वो इस समय नेचर की इस खूबसूरती में चार चाँद लगा रहा है, और उन्हें खूब, उन्हें खुद पे प्राउड फील हो रहा है कवि पे कि ये जो चेरी का ट्री है मैंने लगाया था। यहाँ पर देखो लास्ट में क्या, क्या कहा गया है, that small the cherry grown by me, मेरे द्वारा लगाया गया Cherry Tree आज इतना खूबसूरत हो चुका है। तो देखो यही था पोयम। इस पोयम में नेचर के बारे में बताया गया है, नेचर की खूबसूरती के बारे में, और साथ ही Cherry Tree के माध्यम से हमें ऑप्टिमिस्टिक बनने की सलाह दी गई है कि हमें सारी मुश्किलों का सामना करना है और डिफ़िकल्ट फेज हमारी लाइफ का एक ना एक दिन कम ख़त्म हो ही जाएगा। और साथ में Cherry Tree की जो खूबसूरती है वो भी बताई गई है। तो यही था आज का वीडियो। आशा करता हूँ कि आपका वीडियो अच्छा लगा होगा। कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा, और ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल पे बने रहिए। धन्यवाद।